नमस्ते दोस्तों, आज हम लेके आए हैं बहुत ही बेहतरीन नाश्ते की recipe जो पता है सुबह हो या शाम कभी भी बना सकते हैं और इतना टेस्टी लगता है ना कि इसके सामने तो आप समोसे और कचौरी को भी भूल जाएंगे। तो चलो हम बनाते हैं बिना देर किए हुए। तो यहाँ पे हमने चना दाल लिया था जो हमने रात को ही भिगो दिया था और उसके बाद से मतलब धो के साफ कर लिया। अब हम मिक्सी जार लेंगे और दाल को उसमें डाल देंगे और साथ में दो हरी मिर्च डालेंगे इसमें, थोड़े से धनिया पत्ता, आपको पसंद हो तो डालें नहीं तो नहीं डाल सकते हैं। और थोड़े से पानी डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालना, ज़्यादा ज़्यादा एक दो चम्मच पानी डालेंगे और दरदरा सा पीस लेंगे। तो यहाँ पे हमारा दाल पीस चुका है, इसको हम दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। और पता है एक बार ये नाश्ता बना लेंगे ना तो घर वाले तो खुश हो जाएंगे। और मेरी लाडो तो मतलब एक नहीं दो चार भी खा खा लिया था। और दो चार हरी मिर्च कटी हुई डालेंगे और चार प्याज मीडियम साइज का, थोड़े से धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक, थोड़े से हींग और थोड़े से गरम मसाला। अब हम इसको हाथों से मिला लेंगे अच्छे से। आप चाहे तो चम्मच से मिला सकते हैं, यहाँ पे मैंने हाथों से मिला लिया है। आप अपने घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही मस्त बनता है। यहाँ पे हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिला दिया। अब हम थोड़े से इसमें धनिया कटा हुआ डालेंगे। वैसे तो हमने धनिया डाल रखा था लेकिन थोड़े और डाल दिया ना कटा हुआ, तो वो देखने में भी अच्छा लगता है और खाने में भी स्वादिष्ट लगता है। अब हम रखेंगे फ्राई पैन गैस पे, उसमें तेल डाल के गर्म होने देंगे। अब हम छोटे-छोटे टिक्के जैसे बना लेंगे इसका, सारे प्याज और चने दाल का ऐसे टिक्के बना लेंगे हम। आप गोल गोल भी बना सकते हैं। हमने यहाँ पे छोटे-छोटे टिक्के बना लिया है। आप पकौड़े के जैसे भी तल सकते हैं, बहुत ही मस्त बनता है और एकदम करारे और एकदम लाजवाब सा बनता है। आप एक बार बनाओगे ना तो उंगली चाटते रह जाओगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम थोड़े-थोड़े एक एक टिक्की लेके तेल में डाल देंगे और कुछ ही देर में बन जाता है। और एकदम हल्के आंच पे इसको सेकना है, नहीं तो पता है ना दाल है, दाल कच्चा रह जाएगा और फिर मतलब नुकसान करेगा। तो इसको मतलब आप ध्यान में रख के बनाएं, एकदम हल्के आंच पे।
ऐसे चम्मच से दबा देंगे हम, दबाते हुए अच्छे से फ्राई करेंगे। तब तक फ्राई हो रहा है तब तक हम चटनी बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमने थोड़े से धनिया, चार या पांच हरी मिर्च, थोड़े से लहसुन और थोड़े से पुदीना और स्वाद अनुसार नमक, आधा नींबू का रस डालेंगे हम इसमें। आप यहाँ पे दही भी डाल सकते हैं या टमाटर भी डाल सकते हैं। थोड़े से पानी। अब इसको हम पीस लेंगे। हमारी चटनी बनके रेडी है। अब हम इसको दूसरे कटोरी में निकाल लेते हैं। और देखिए एकदम ग्रीन ग्रीन चटनी बनी है ना, मस्त वाली। और यहाँ पे हमारे पकौड़े भी लगभग तल चुके हैं चने दाल के। और इतना करारे और इतना लाजवाब बनता है ना कुरकुरे से कि आप खाते ही रह जाओगे। एक बार ज़रूर ट्राई करें। और अब हम प्लेट में निकाल लेते। और पता है यहाँ पे मैंने तल रही थी ना, तो मेरे पतिदेव तलते समय भी खाए थे और वैसे भी मतलब खाए थे। तो आप के घर में भी सारे लोग पसंद करेंगे। बाकी का बैटर जो बचा था उसको हम तल लेते। और ऐसे उलट पुलट के तल लेंगे बढ़िया से। यहाँ पे हमारे सारे पकौड़े तल चुके हैं चने दाल और प्याज के। एक बार ज़रूर ट्राई करें। देखो मस्त लग रहा है ना देखने में, एकदम लाजवाब सा। तो बनाओ और खिलाओ सबको और खाओ। यहाँ पे मैं प्लेट लगाने चल रही हूँ और खाने, आप भी खाओ पियो मज़े करो। और यहाँ पे हमने ग्रीन चटनी लगा दिया है। साथ में हम गर्मा गर्म प्याज और चने दाल का पकौड़ी लगाएंगे। तो देखने में लग रहा है ना एकदम लाजवाब सा। देखो एकदम मस्त लग रहा है ना। तो खाओ पियो मज़े करो। मिलते हैं एक नई वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।